नमस्कार बहुत स्वागत आपका देखें आज के जोतिश जराहट के कारिक्रम में रुद्राक्ष की माला का दिब्य प्रियोग रुद्राक्ष की माला शिव के आस्वों से उत्पन व्रिक्ष शिव तुल्य व्रिक्ष शिव स्वरूप व्रिक्ष रुद्राक्ष अलग-अलग मुखी रुद्राक्षों की अलग-अलग वृतानत हैं कहानिया हैं मैं उस पर नहीं जाओंगा मैं मूल तत्व पर जाओंगा और मूल तत्व जो है वह एक ही है वह है इस माला से मंत्र शिद्धी ये आज के हमारे कारिक्रम का मूल तत्व है रुद्राक्ष की माला से कैसे मंत्र शिद्धी हो वो दिब्य मंत्र क्या होगा जो रुद्राक्ष की माला को प्राप्त करके सिद्धी की तरफ बढ़ जाएगा इस मंत्र की विशेषता क्या है इस मंत्र से विशेष लाव क्या मिलेगा एक दिब्य तिथी पर इस मंत्र का जाब करना है मित्रों वहत्तिती है अमावस्या की तितिती अमावस्या की रात ग्यारह वजे के बाद एक विशेष मंत्र मैं बोलूँगा उस मंत्र को रुद्राक्ष की माला छुपा कर अपनी गोद में लेकर के जपना होगा ऐसे इसका आपको अनोखा लाव मिलेगा अनोखा लाव बहुत दिब्यता रहेगी आप मंत्र नोट करिए और इस बार किष्ण पक्ष का आरंभ होई चुका है तो किष्ण पक्ष का पंद्रहवातिति जो होता है अमावस्यातिति होती है अब ये ध्यान दे लिजिएगा पंचांग से कि अमावस्यातिति कब तक है रात ग्यारह और एक के बीच में अमावस्या होनी चाहिए ये ना हो कि सुबह अमावस्या थी और तीन बजे शाम तक प्रित्पदा लग गया और रात में आप जपेंगे तो प्रित्पदा में जप माना जाएगा उसी अमावस्या को कंसीडर करना है जिस अमावस्या में रात ग्यारह से एक का समय पढ़ जाए ठीक मंत्र नोट करिए आपकी स्क्रीन पर भी है ओम रुद्र रुद्रम महारुद्रम रुद्राय नमोस्तुते ओम रुद्र रुद्रम महारुद्रम रुद्राय नमोस्तुते भगवान शिव आपको महावर्दान दे रहे आपका यह भाव अपने आप में ही बहुत अनोखा होगा यह दिब्विता आपके लिए बहुत अनोखी होगी यह शुबता आपके लिए बहुत अनोखी होगी इस मंत्र को आपको रात ग्यारह के बाद जमीन पर बैठ कर एक आसन लगा कर शिव का ध्यान करना है बस जरुरी पूजास्थान हो बहुत ज्यादा धोब दीप आडंबर नहीं जमीन पर बैठना है आसन लगाना है रुद्राग्ष की माला लेनी है और इस मंत्र का जाब करना है उस माला को आप पहना चाहें तो पहने ना पहना चाहें तो ना पहने रख दीज़े फिर तीन माला जाब करना है ग्यारे से एक की बीच में ओम रुद्र रुद्रम महा रुद्रम रुद्राय नमोस्तुते ये मंत्र है श्कीन पे भी देख लेजे इसका तीन माला जाब करना तीन सो चौबिस बार आवाज ना निकले सास्वर नहीं इसका लाव मैं बताता हूँ ये मंत्र आपको तीन से पांच अमावस्या में सिद्ध हो जाएगा और इस मंत्र का लाव ये मिलेगा कि आप इस मंत्र से कोई भी बिमार व्यक्ति को उसके मस्तक पर मिडल फिंगर से इस परश करके साथ बार मंत्र जपेंगे तो महादेव की किरपा से बिमारी में लाव मिलने लगेगा बिमारी दूर होने लग जाएगी इस मंत्र को आप इस तरह से सिद्ध कर लीजे तीन से पांच अमावस्या करिए रात ग्यारे से एक के बीच में तीन माला जपना है माला को फिर रख देना है दिया को रख देना है इस बीच नो नौनवेज, नो पत्थर नौनवेज हमेशा के लिए छोड़ना पड़ेगा पत्थर हमेशा के लिए निकालना पड़ेगा करिए इस वीडियो को शेर भी करिएगा दबागर के किसी को फाइदा हो जाएगा कितने लोग बिमार पड़े रहते कितना पैसा तूट जाता है भोग नहीं कटता ये मंत्र भोग काड़ देगा इस मंत्र का लाब मिलेगा अच्छा बॉम्बे हम आचुके हैं एबात बताना भूल गया था बॉम्बे आचुके हैं बॉम्बे में अब मुलाकात कर सकते हैं हम इस समय बॉम्बे में ही हैं जब आप ए कारिक्रम देख रहे हैं लगातार रहेंगे कोई बहुत बड़े अपॉइंट्मेंट क्या वश्यक्ता नहीं डारेक्ट भी आ सकते हैं अडवांस दिये हैं तो आना ही है आपको समय दिया जाएगा अगर अडवांस नहीं जमा किये तो भी आईए आज आजाएए कल मिलेजे परसों मिलेजे जमर्जी मुलाकार करिए ठीक नमस्कार जय महादेव शिरादे